आज के इस भाग में हम लेकर आए हैं मकर राशी वालों का सापता इक राशी फल यानि कैप्रीकॉन वीक्ली प्रेडिक्शन मकर राशी वालों के लिए 15 जुलाई से 21 जुलाई का समय कैसा जाने वाला है? आए जानते हैं इस भाग में नमस्कार दोस्तों मैं ये श्पल जंजोगा और आप देख रहे हैं Effective Astrology से पहले बात करते हैं आपके स्वास्ते की तो स्वास्ते की दृष्टी से ये सप्ता आपके हड्डियों की सबंस्याओं के साथ साथ दात दर्द जैसी छोटी मूटी परेशानिया दे सकता है इसके अलावा आपका ये सप्ता स्वास्ते की दृष्टी से ठीक रहेगा करियर की बात करें तो ये सप्ता आपका पूरा ध्यान करियर पर ही रहने वाला है इस सप्ता आप करियर को लेकर ज्यादा चिंतित रहेंगे इस सब्टा की सबसे बड़ी और खास बात ये रहेगी कि इस सब्टा आपको आलच को छोड़कर कारे पर ध्यान देना है क्योंकि इस सब्टा आप जितनी महनत करेंगे आपको फल भी उसी प्रकार से मिलने वाले हैं पारिवारिक स्थिति की बात करें तो इस सब्ता आप संतान पर धन खर्च करेंगे। इस सब्ता संतान की सिक्षा, गिफ्ट जैसी उनसे जुड़ी चीजों के लिए धन खर्च कर सकते हैं। करियर की बात करें तो अगर इस सब्ता आप भागा दोड़ी करते हैं तो आपका को कोई सरकारी रूका हुआ कारे पूरा हो सकता है इस सब्ता आपको कोई नया प्रोजेक्ट या कोई नई नोकरी मिल सकती है वहीं कारेशेत्र में आपके कारे की प्रशंसा भी की जाएगी व्यवाहिक जीवन की बात करें तो बुद्ध और शुक्र के प्रभाव से इस सब्ता आप अपने पार्टनर को समझ नहीं पाएंगे हर पल उनका मूड चेंज होगा वहीं पार्टनर के द्वारा आपको कोई गुड न्यूस भी मिल सकती है आर्थिक सिति की बात करें तो इस स सब्ता अगर मकर राशी वाले अपनी आर्थिक सिति मजबूत करना चाहते हैं तो इस सब्ता आपको अधिक मैनत करने की आवशक्ता है भागे की बात करें तो इस सब्ता आपके रुके विकारे पूरे हो सकते हैं बस अपने प्रयास करने की स्पीड को बढ़ाना होगा कोई भी मैत्वपूर्ण कारे करने के लिए मंगलवार और शुक्रवार का दिन शुब रहेगा वीडियो के अन्त में अब बात करते हैं इस सपता के उपाये की मगर उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक करें और चैनल पर अगर नए है तो चै अगली वीडियो में सबता ही ग्राशिफल के साथ जल्द हाजिर होंगे तब तक के लिए ओम नमस्चिवाए